Hello students, myself Jyoti Yadav and today we are study exercise 3.2. Last कुछ लास्ट क्वेश्चंस रह गए हमारे, आज हम उन्हें कंप्लीट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ तक कल हमने प्रीवियस किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स में है what least number must be subtracted from 45163 to make it is a perfect square. हमें लीस्ट कम से कम वो नंबर बताना है जो हम इस नंबर में से सब्ट्रैक्ट करें, तो जो ये नंबर हमारे पास सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो नंबर आएगा वो परफेक्ट स्क्वायर होगा। क्लियर? इट मीन्स सबसे पहले हम 4 5 1 6 3 4 जो डिजिट गिवन है हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड करते हैं। तो आप स्क्वायर रूट फाइंड करोगे लॉन्ग डिवीज़न मेथड से। लॉन्ग डिवीज़न मेथड में था हमारा लास्ट से हमें पेयर बनाना है, हमें 45 को चेक करना है किसके नियरेस्ट है स्क्वायर के, तो ये नियरेस्ट किसके है 36, 6 6 जा 36। सब्ट्रैक्ट करेंगे 15 6 9, ऊपर से पेयर आएगा 1 6 कंप्लीट। यहाँ पर जो भी डिजिट है उसको 2 से मल्टीप्लाई करके लिखते हैं, 6 2 जा 12। अब हम इसको करेंगे जैसे हमने स्क्वायर रूट मेथड किया था लॉन्ग डिवीजन से, यहाँ पर हम जो नंबर लेंगे सेम नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा जिस किस पर 7 पर, हम इसको 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा 889। 889 इसमें से सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमारे पास आता है 16 9 7 10 8 2 27, ऊपर से हम पेयर लेंगे 34। अब फिर से जो डिजिट यहाँ पर है 67 है, इसको 2 से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखेंगे 134। अब देखो यहाँ पर क्या है 2 है, तो यहाँ पे 1 है, जब 2 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तभी 2 आएगा, तो इसका मतलब किस पर जाएगा 2 पर। इसको मल्टीप्लाई बाय 2 करके लिखेंगे, 2 से मल्टीप्लाई करने के बाद 2 2 जा 4, 2 4 जा 8, 2 3 जा 6, 2 1 जा 2, 2 6 8 4। सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमारे पास आ गया 4 4 0 13 8 5 50। रिमाइंडर क्या आ गया 50। इट मीन्स हम हमारे पास जो भी नंबर गिवन है उसमें से अगर हम रिमाइंडर क्या करते हैं सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो नंबर होगा वो हमारा क्या होगा परफेक्ट स्क्वायर होगा। रिमाइंडर को ही हमने सब्ट्रैक्ट करना है और एडिशन का क्वेश्चन आता है जो हम नेक्स्ट करेंगे तो उसमें रिमाइंडर को ही ऐड करना है। It means here The remainder is 50. We must 50 subtracted from number given. Number given क्या है? 451 634 to make a perfect square. तो हमारे पास जो रिक्वायर्ड नंबर होगा, the required number equals to में 451634 माइनस में 50, माइनस 50 करेंगे 4 0 0 13 5 8 5 1 5 4। ये हमारा क्या होगा? आंसर होगा। क्लियर? जो रिमाइंडर आएगा उसी को उस नंबर में से क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे। नेक्स्ट इसी तरह से क्वेश्चन हमारा, what least number must be added to make a perfect square. इसमें हमें क्या ऐड करना है इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए? तो सबसे पहले हम फाइंड करेंगे क्या, 131023 का square root by long division method. तो फर्स्ट किस पर जाएगा? थ्री थ्री जा नाइन, माइनस करने में फोर, ऊपर से पेयर वन जीरो, यहाँ पर जो नंबर उसको मल्टीप्लाई थ्री टू जा सिक्स। नेक्स्ट हमारा जाएगा सिक्स पर, इसको मल्टीप्लाई बाय सिक्स, सिक्स से मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास आ गया थ्री नाइन्टी सिक्स, सब्ट्रैक्ट करने के बाद 1423। नेक्स्ट फिर हम जो 36 है उसको 2 से मल्टीप्लाई 72, 72 के बाद यहाँ पर हमारे पास क्या है 14, ये किस पर जाएगा 1 पर, 721। रिमाइंडर हमारे पास कितना आ गया 702। अब इससे आगे नहीं जा सकता, रिमाइंडर हमारा क्या है 702। It means here the remainder is 702. We must 702 added to Zero two three to make a perfect square. To make a perfect square हमें रिमाइंडर को ही क्या करना है, उसमें ऐड करना है। तो रिक्वायर्ड नंबर हमारे पास क्या होगा, the required number equals to में one three one zero two three plus में सेवन ज़ीरो टू हम प्लस कर देंगे, three two five two seven one three one. ये हमारा क्या होगा आंसर। इस तरह से नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, फाइंड क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, एट्थ आपने खुद से सोल्व करना है। Find the greatest number of six digit which is a perfect square. Greatest number जो सिक्स डिजिट का होगा वो क्या होगा, nine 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 nine, six time nine लेंगे। अब हम इसका क्या फाइंड करेंगे, स्क्वायर रूट। पहले पेयर बनाएंगे, नाइन पर जाएगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन, सब्ट्रैक्ट करने के बाद एटीन, ऊपर से पेयर नाइन नाइन, नाइन को टू से मल्टीप्लाई एटीन, फिर से नाइन पर मल्टीप्लाई करने के बाद आ गया हमारे पास one seven zero one. Subtract करेंगे एट नाइन वन, ऊपर से फिर से पेयर आएगा नाइन नाइन, इसको मल्टीप्लाई करने के बाद आ गया टू नाइन जा एटीन, टू नाइन जा एटीन और वन नाइनटीन, वन नाइन्टी एट। फिर से किस पर जाएगा ये, नाइन पर मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा, जब हम इसको नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा one seven nine zero one, remainder आ गया वन नाइन नाइन एट। अब इससे आगे सोल्व नहीं होगा। अब वन नाइन नाइन एट जो रिमाइंडर है वो इस नंबर में से क्या होगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि हमारे पास तभी क्या आएगा सिक्स डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर जो क्या होगा परफेक्ट स्क्वायर होगा। The remainder is one nine nine eight must be subtract from six digit, sorry, greatest digit of six, greatest six digit number. The required number इक्वल्स टू में nine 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 six time nine लिखेंगे और उसमें से हमें क्या सब्ट्रैक्ट करना है, जो हमारा रिमाइंडर आया है one nine nine eight, nine eight one zero zero eight nine nine. ये हमारा क्या हो गया, सिक्स डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर हो गया, जो क्या होगा, एक परफेक्ट स्क्वायर है। क्लियर। नेक्स्ट उसके बाद आपके एक्सरसाइज के टू क्वेश्चंस है, क्वेश्चन नंबर एट और क्वेश्चन नंबर टेन, वो आपने खुद से सोल्व करने हैं। आज एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट है three point two. Thank you.